प्यारे बच्चों, हरियाणा एजुकेशन टेलीकास्ट पर आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा चार की पाठ्यपुस्तक परिवेश अध्ययन के अध्याय तीन, मस्ती की रेल मेरे ये खेल के बारे में चर्चा करेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं अपने उप विषय मस्ती की रेल मेरे ये खेल। प्यारे बच्चों, हमें पता है कि आपको खेलों से बहुत अधिक लगाव है। आपको खेल खेलना बहुत अधिक पसंद है। खेलने के नाम लेने भर से ही आप रोमांचित हो जाते हैं। क्या हम पूछ सकते हैं कि आपको कौन-कौन से खेल पसंद हैं? हम्म, हमें पता है कि आपके जहन में आपके मनपसंद खेल का नाम आ रहा है। हमें भी पता है कि आपको छुपम छुपाई खेलना, लूडो खेलना, कैरम बोर्ड खेलना, पिट्ठू खेलना और कंचा खेलना जैसे खेल बहुत अधिक पसंद हैं। तो आइए आज हम चर्चा करते हैं अपने उप विषय मस्ती की रेल मेरे ये खेल के बारे में। मोहित विनय से कहता है, रुको तो सही विनय, कहाँ दौड़े चले जा रहे हो? विनय, मैं तुम सबको ढूंढ रहा था। पता है आज प्रार्थना सभा के बाद योग और खेल होंगे। मोहित, अच्छा, मुझे खेलना बहुत अच्छा लगता है, खास तौर से कबड्डी का खेल। सुमन, मुझे कुश्ती करना अच्छा लगता है। अपने से तगड़ी लड़कियों को भी मैं अच्छी पटखनी दे देती हूँ। विनय, तुम तो लड़की हो, तुम क्या कुश्ती करोगी? सुमन, क्यों नहीं करूँगी? लड़कियाँ कुश्ती नहीं कर सकती क्या? हमारे राज्य की बहुत सी लड़कियों ने कुश्ती में हमारे देश का कितना मान बढ़ाया है, वे भी तो लड़कियाँ हैं। अच्छा बच्चों, आपको तो पता ही है कि लड़के और लड़कियाँ कुश्ती, वॉलीबॉल, बैडमिंटन, एथलेटिक्स, भाला फेंकना, हॉकी, क्रिकेट जैसे सभी खेलों को खेल सकती हैं।
आपको यह भी पता होगा कि खिलाड़ी हमारे देश का गौरव होते हैं। खेलों में सफलता हासिल करने के लिए खिलाड़ी को लगातार अभ्यास करना होता है। अपनी कठोर मेहनत और लगातार अभ्यास से जब एक खिलाड़ी को प्रतिस्पर्धाओं में मेडल मिलता है तो केवल खिलाड़ी का ही नहीं, वरन देश व प्रदेश का नाम भी रोशन होता है। प्यारे बच्चों, आइए अब हम कुछ तस्वीरों के माध्यम से कुछ खेलों को पहचानते हैं। क्या आपको यह तस्वीर दिखाई दे रही है? क्या आप जानते हैं कि यह तस्वीर किस खेल की है? शाबाश बच्चों, आपने बिल्कुल ठीक पहचाना। यह तस्वीर खो खो के खेल की है। अब इस चित्र को देखकर खेल का नाम बताएँ। सोचो सोचो, आप इस खेल को अच्छे से जानते हैं। शाबाश बच्चों, आपने बिल्कुल सही पहचाना। यह खेल कबड्डी का है। अब देखते हैं इस तस्वीर को। क्या आप इस खेल को पहचानते हैं? आपने इस खेल को खेला भी होगा। यह कौन सा खेल है? शाबाश बच्चों, आपने बिल्कुल ठीक पहचाना। यह है फुटबॉल का खेल। तो आइए अब इस तस्वीर को देखते हैं। इस तस्वीर में आपको क्या-क्या दिखाई दे रहा है? देखिए, इस चित्र में आपको एक खिलाड़ी बल्ले को पकड़े हुए दिखाई दे रहा है। क्या आप पहचानते हैं कि यह खेल कौन सा है? शाबाश बच्चों, आपने बिल्कुल सही पहचाना। यह खेल क्रिकेट का है। तो प्यारे बच्चों, अब हम देखते हैं इस तस्वीर को। आपको इस तस्वीर में क्या-क्या दिखाई दे रहा है? शाबाश बच्चों, इस तस्वीर में हमें दो खिलाड़ी आपस में खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं। क्या आप बता सकते हैं कि यह कौन सा खेल है?
बिल्कुल सही फरमाया, यह कुश्ती का खेल है। हम्म, आप सभी बच्चे खेलों के बारे में बहुत रुचि ले रहे हैं। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं अपने उप विषय में और जानते हैं कुछ रोचक तथ्यों के बारे में। प्यारे बच्चों, अब हम भी एक खेल खेलते हैं। इस खेल में हम आपको बारी-बारी से कुछ खेलों की तस्वीर दिखाएंगे और आप सभी बच्चे उस तस्वीर से संबंधित हरियाणा के किसी एक खिलाड़ी का नाम बताएंगे। तो आइए अब हम शुरुआत करते हैं अपने इस रोचक खेल की। प्यारे बच्चों, इस तस्वीर को पहचानो और इससे संबंधित किसी हरियाणा के खिलाड़ी का नाम बताओ। शाबाश बच्चों, आपने सही पहचाना। इस खेल का नाम है क्रिकेट और खिलाड़ी का नाम है कपिल देव। कपिल देव का संबंध हरियाणा से है और इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना नाम कमाया है। अब चलते हैं अगले चित्र की ओर। इस चित्र को ध्यान से देखिए और हमें बताएं कि यह ऊंचे पर्वत पर चढ़ाई करने वाला कौन सा खेल है। शाबाश बच्चों, आपने सही पहचाना। यह खेल पर्वतारोहण है और खिलाड़ी का नाम है संतोष यादव। संतोष यादव का संबंध हरियाणा से है और इन्होंने भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना नाम कमाया है। अब चलते हैं अगली तस्वीर की ओर। तो प्यारे बच्चों, इस तस्वीर को देखकर बताओ कि यह कौन सा खेल है। शाबाश बच्चों, आपने सही पहचाना। इस खेल का नाम बैडमिंटन है और हरियाणा की खिलाड़ी का नाम है साइना नेहवाल। साइना नेहवाल का संबंध हरियाणा से है और इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना नाम कमाया है। प्यारे बच्चों, अब इस चित्र को पहचानो। यह खेल अखाड़े में खेला जाता है। क्या आप जानते हैं कि यह खेल कौन सा है? अरे वाह बच्चों, आपने सही फरमाया। इस खेल का नाम कुश्ती है। इस खेल से संबंधित हरियाणा के खिलाड़ी हैं योगेश्वर दत्त। योगेश्वर दत्त का संबंध हरियाणा से है और इन्होंने भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना नाम कमाया है।
अब बढ़ते हैं अगली तस्वीर की ओर। इस तस्वीर को देखकर तो आप खेल के बारे में समझ ही गए होंगे। इस खेल को हाथों में ग्लव्स पहनकर खेला जाता है। शाबाश बच्चों, आपने सही पहचाना। इस खेल का नाम है मुक्केबाजी, अर्थात बॉक्सिंग, और खिलाड़ी का नाम है विजेंद्र सिंह। विजेंद्र सिंह प्रदेश और देश के मशहूर खिलाड़ी हैं। इन्होंने बॉक्सिंग में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना नाम कमाया है। अब इस खेल को देखिए, यह कौन सा खेल है? अरे वाह बच्चों, आपने बहुत जल्दी पहचाना। इस खेल का नाम दौड़ है। प्यारे बच्चों, आपकी जानकारी के लिए बता देते हैं कि दौड़ने, कूदने, फेंकने और चलने की प्रतियोगिताएँ एथलेटिक्स प्रतिस्पर्धाओं के अंतर्गत आती हैं। हरियाणा की मशहूर एथलेटिक्स खिलाड़ी हैं गीता जुत्सी। इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना नाम कमाया है। अब इस तस्वीर को देखते हैं। इस खेल में चक्के को फेंका जाता है। क्या आप जानते हैं इस खेल का नाम क्या है? हम्म, शाबाश बच्चों, इस खेल का नाम है चक्का फेंकना या डिस्कस थ्रो। इस खेल की मशहूर खिलाड़ी हैं कृष्णा पूनिया। कृष्णा पूनिया का संबंध हरियाणा से है और इन्होंने भी अपना नाम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चमकाया है। तो अब बात करते हैं इस तस्वीर के बारे में। इस खेल को तो आप जानते ही होंगे। बहुत अच्छा बच्चों, यह खेल हमारा राष्ट्रीय खेल भी है। हम्म, बिल्कुल सही पहचाना। इस खेल का नाम है हॉकी और इस खेल के खिलाड़ी हैं संदीप सिंह। संदीप सिंह हरियाणा के जाने माने खिलाड़ी हैं जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना नाम कमाया है। अब चलते हैं अगली तस्वीर की ओर। इस खेल से तो आप भली भांति परिचित होंगे, तो बताओ इस खेल का क्या नाम है? अरे वाह बच्चों, आपने बहुत जल्दी पहचाना। इस खेल का नाम है कबड्डी और हरियाणा के मशहूर खिलाड़ी हैं अनूप कुमार। अनूप कुमार का संबंध हरियाणा से है और इन्होंने भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना नाम कमाया है।
अब बात करते हैं इस तस्वीर के बारे में। इस तस्वीर में दिखाया गया कौन सा खेल है? इस खेल का नाम है जूडो। जूडो के खिलाड़ी हैं मंजीत नांदल। मंजीत नांदल का संबंध हरियाणा से है और इन्होंने भी अपना नाम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कमाया है। की मशहूर एथलेटिक्स खिलाड़ी हैं गीता जुत्सी। इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना नाम कमाया है। अब इस तस्वीर को देखते हैं। इस खेल में चक्के को फेंका जाता है। क्या आप जानते हैं इस खेल का नाम क्या है? हम्म, शाबाश बच्चों, इस खेल का नाम है चक्का फेंकना या डिस्कस थ्रो। इस खेल की मशहूर खिलाड़ी हैं कृष्णा पूनिया। कृष्णा पूनिया का संबंध हरियाणा से है और इन्होंने भी अपना नाम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चमकाया है। तो चलिए आगे चलते हैं। अब बात करते हैं इस तस्वीर के बारे में। इस खेल को तो आप जानते ही होंगे। बहुत अच्छा बच्चों, यह खेल हमारा राष्ट्रीय खेल भी है। हम्म, बिल्कुल सही पहचाना। इस खेल का नाम है हॉकी और इस खेल के खिलाड़ी हैं संदीप सिंह। संदीप सिंह हरियाणा के जाने माने खिलाड़ी हैं, जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना नाम कमाया है। अब चलते हैं अगली तस्वीर की ओर। इस खेल से तो आप भली भांति परिचित ही होंगे, तो बताओ इस खेल का क्या नाम है? अरे वाह बच्चों, आपने बहुत जल्दी पहचाना। इस खेल का नाम है कबड्डी और हरियाणा के कबड्डी के मशहूर खिलाड़ी हैं अनूप कुमार। अनूप कुमार का संबंध हरियाणा से है। इन्होंने भी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना नाम कमाया है। अब हम बात करते हैं हमारी अंतिम तस्वीर के बारे में। इस तस्वीर में दिखाया गया खेल कौन सा है, इसका क्या नाम है?
इस खेल का नाम जूडो है। जूडो के खिलाड़ी हैं मंजीत नांदल। मंजीत नांदल का संबंध हरियाणा से है और इन्होंने भी अपना नाम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कमाया है। तो प्यारे बच्चों, अब तक आपने तस्वीर पहचानने में और खिलाड़ी का नाम बताने में बहुत आनंद लिया। अब हम चलते हैं अपने उप विषय की ओर। उप विषय में अगला चरण है योग करें स्वस्थ रहें। Ton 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 ton. प्रार्थना की घंटी बजी, सभी बच्चों ने लाइन में खड़े होकर प्रार्थना की और प्रार्थना के बाद रोजाना की तरह पहले कुछ बड़े बच्चों ने योगासन किए और उसके बाद खेल कूद शुरू हुए। तो आइए अब हम कुछ जानते हैं योगासनों के बारे में। प्यारे बच्चों, क्या आप बता सकते हैं कि इस तस्वीर में यह लड़की क्या कर रही है? शाबाश बच्चों, इस तस्वीर में यह लड़की योगासन कर रही है। क्या आप बता सकते हैं कि यह लड़की कौन सा आसन कर रही है? हम्म, शाबाश बच्चों। चित्र को देखो और सोच कर बताओ कि यह कौन सा आसन है। हम्म, आपने बिल्कुल सही पहचाना बच्चों, यह वज्रासन है। अच्छा बच्चों, क्या आप बता सकते हैं कि इस आसन को करने से हमें क्या फ़ायदा होगा? आइए हम आपको बताते हैं कि इस आसन को करने से क्या-क्या फ़ायदे मिल सकते हैं। वज्रासन करने से हमारी पाचन शक्ति बढ़ती है और पेट से संबंधित सारी समस्याएं दूर होती हैं। इसके साथ-साथ कब्ज की परेशानी से भी छुटकारा मिलता है। इस आसन को करने से अल्सर और एसिडिटी की परेशानी से भी निजात मिलती है। यह आसन आपकी मांसपेशियों को भी मजबूत बनाता है। इसके साथ-साथ इस आसन को करने से चंचल मन शांत होता है और ध्यान एकाग्र करने में इजाफा हो जाता है। इस आसन को करने से हमारा रक्त प्रवाह अच्छा हो जाता है और फिर इससे हृदय पर दबाव भी नहीं पड़ता।
गठिया, जॉइंट पेन, वेरिकोज जैसी बीमारियों को दूर रखने के लिए भी इस आसन को नियमित रूप से करना चाहिए। बहुत बढ़िया बच्चों, अब इस तस्वीर को देखते हैं। यह लड़का कौन सा आसन कर रहा है? इस तस्वीर में इस लड़के का शरीर धनुष के समान है। अब बताओ कि यह कौन सा आसन है? शाबाश बच्चों, आपने ठीक पहचाना, यह धनुरासन है। आइए अब जानते हैं कि धनुरासन करने से हमें कौन-कौन से लाभ होते हैं। धनुरासन के नियमित अभ्यास से एसिडिटी, गैस, खट्टी डकारें और सामान्य पेट दर्द जैसी पेट से जुड़ी हुई कई समस्याएँ दूर हो सकती हैं। धनुरासन का अभ्यास रीढ़ की हड्डी को मजबूत और लचीली बनाता है, सामान्य कमर दर्द को दूर करता है और इसके साथ-साथ मोटापा भी घटाता है। तो चलिए अब चलते हैं अगली तस्वीर की ओर। प्यारे बच्चों, इस तस्वीर में यह लड़की कौन सा योगाभ्यास कर रही है? शाबाश बच्चों, इस तस्वीर में यह लड़की पद्मासन कर रही है। क्या आप बता सकते हैं कि पद्मासन से हमें क्या-क्या लाभ मिलते हैं? आइए हम आपको बताते हैं कि पद्मासन करने से क्या-क्या लाभ हो सकते हैं। पद्मासन हमें ध्यान की ओर अग्रसर कराते हुए हमें शांति और धैर्य प्रदान करता है। इस आसन के अभ्यास से हमारे चेहरे में एक नई प्रकार की रौनक आती है और हमारा चेहरा खिला खिला रहता है। यह आसन हमारी रीढ़ की हड्डी को स्वस्थ बनाते हुए मजबूत बनाने में भी सहायक है। यह आसन पाचन क्रिया को बेहतर करते हुए कब्ज को दूर करने में सहायक है। इस आसन से हमारी एकाग्रता बढ़ती है और स्मृति बढ़ाने में भी मदद मिलती है।
हमारे पैरों में अधिक पसीना आने, दुर्गंध आने या ठंडा गर्म लगने की समस्याओं को दूर करने में भी यह आसन लाभकारी होता है। तो प्यारे बच्चों, अब तक हमने इन आसनों से होने वाले लाभों के बारे में जाना। अब आप बताओ, क्या आपके घर के सदस्य भी योगासन करते हैं? यदि हाँ तो कौन-कौन से आसन करते हैं? योग और खेलों से हमें क्या-क्या लाभ होते हैं? प्यारे बच्चों, इनका जवाब सोचकर आप अपने उत्तर पुस्तिका में जरूर लिखना। तो अब हम चलते हैं अपने उप विषय के अगले चरण में, जहां खो खो का खेल चौथी कक्षा की लड़कियों के बीच में होना है। सभी बच्चे खेल देखने के लिए मैदान में इकट्ठा हुए। राजीव सर ने खेल के नियमों के बारे में बताया। उन्होंने बताया कि इस खेल में दो टीमें होंगी। प्रत्येक टीम में नौ नौ खिलाड़ी होंगे। मैदान में एक सीधी लाइन खींचेंगे। एक टीम की आठ लड़कियां इस लाइन पर थोड़ी थोड़ी दूरी पर आपस में विपरीत दिशा में मुंह करके बैठेंगी। दूसरी टीम की एक लड़की बैठी हुई लड़कियों के बीच में से होकर दौड़ेगी। पहली टीम की एक लड़की इस लड़की को छूने की कोशिश करेगी ताकि यह आउट हो सके। वह अपनी सहायता के लिए बैठी हुई लड़कियों में से एक को पीछे से पीठ पर खो दे सकती है। दूसरी टीम की लड़की छू जाने के बाद वह आउट मानी जाएगी। निर्धारित समय पूरा होने पर यह प्रक्रिया दूसरी टीम के लिए भी दोहराई जाएगी। अंत में जिस टीम के कम खिलाड़ी आउट होंगे, वह टीम विजेता घोषित की जाएगी। सोचो और अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखो। आप कौन-कौन से खेल खेलते हो? आपके मनपसंद खेल के नियम लिखो।
खेल में आउट होना क्या होता है? आप स्वयं किसी खेल के नियम बनाओ और उन्हें अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखो। खो खो के खेल के नियम बताने के बाद राजीव सर ने ज़ोर से सीटी बजाई। नीता व रचना अपनी अपनी टीमों के साथ टाई डालने के लिए मैदान में आकर आमने सामने खड़ी हो गई। सर ने टाई डाली। रचना की टीम की बैठने की व नीता की टीम की एक एक करके भागने की बारी आई। रचना ने घेरा बनाकर अपनी टीम को कुछ समझाया। दोनों टीमों ने अपनी अपनी जगह ली और खेल शुरू हो गया। खो खो। भागने वाली लड़की ज़ोर से चिल्लाई। मैदान में एक के बाद एक खो खो की आवाज़ें आने लगी। शैदा बड़ी फुर्ती से लड़कियों के बीच में से होती हुई भाग रही थी। कभी कभी वह पकड़ने वाली लड़की कोमल को भ्रमित करने के लिए विपरीत दिशा में भागने लगती थी। आसपास बैठे चिल्ला रहे थे, शाबाश सईदा, भाग। सईदा बहुत अच्छा खेल रही थी। अचानक सईदा और कोमल में झगड़ा हो गया। कोमल कह रही थी, सईदा आउट है, सईदा आउट है, मेरा हाथ इसके दुपट्टे पर लगा है। कोमल की टीम की सभी लड़कियाँ चिल्लाने लगी, हाँ हाँ सईदा आउट है। सईदा कह रही थी, मैं तो लाइन के दूसरी तरफ़ आ चुकी थी, तुम आउट हो, तुम्हारा पैर लाइन पर पड़ा है। राजीव सर सारा मैच बड़े ध्यान से देख रहे थे। उन्होंने तुरंत सीटी बजाई, दोनों टीमों को अलग किया और समझाया, सईदा आउट है, क्योंकि सईदा के लाइन के दूसरी तरफ़ जाने से पहले ही कोमल का हाथ उसके दुपट्टे को छू चुका था। दोनों टीमों ने सर की बात मान ली और कोमल और सईदा ने एक दूसरे से हाथ मिलाया। एक बार मैदान में फिर से खो खो की आवाज़ें आने लगी।
तो प्यारे बच्चों, हम उम्मीद करते हैं आपको आज का उपविषय मस्ती की रेल मेरे ये खेल बहुत पसंद आया होगा। आज हमने खेलों के बारे में और योगासनों के बारे में बहुत सारी जानकारी प्राप्त हुई। इसके साथ साथ खो खो के खेल के नियमों के बारे में भी जाना। तो आइए अब हम चलते हैं अभ्यास की ओर। अभ्यास में पूछे गए प्रश्नों के बारे में आपने सोचना और अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना है। क्या खेलते समय आपका किसी से झगड़ा हुआ है? आपका झगड़ा किस खेल में हुआ और झगड़े का क्या कारण था? आपने उस झगड़े को स्वयं सुलझाया या किसी बड़े की मदद ली? आपने झगड़े को कैसे सुलझाया? खेल में झगड़ा होने की स्थिति में आप अपने दोस्त का पक्ष लेते हो या निष्पक्ष रहते हो? कौन से खेल समूह में खेले जाते हैं? उन सभी खेलों के नाम लिखिए। आप कौन से खेलों को स्कूल में खेलते हो और कौन से खेल घर में खेलते हो? आप घर में किसके साथ खेलते हो? क्या आप घर में भी नियमों के अनुसार खेलते हो? घर में खेलते समय किसी बात पर विवाद होने पर सुलह कौन करवाता है? तो आइए अब एक रोचक कार्य करते हैं। यह कार्य आपने स्वयं करना है। आपकी स्क्रीन पर दिखाई गई इस तस्वीर के एक कोने में बने बॉक्स में अपने मनपसंद खिलाड़ी का चित्र लगाएँ और उस खिलाड़ी के बारे में कुछ पंक्तियाँ भी लिखें। तो प्यारे बच्चों, आज आपने अपनी परिवेश अध्ययन की पाठ्य पुस्तक झरोखा के अध्याय तीन, मस्ती की रेल, मेरे ये खेल से विभिन्न खेलों के साथ साथ योगासन के बारे में भी जानकारी हासिल की। आज आपने खो खो के खेल के नियमों के बारे में भी विस्तार से जाना। हम उम्मीद करते हैं कि आपको आज का अध्याय मस्ती की रेल, मेरे ये खेल को अध्ययन करने में बहुत आनंद आया होगा। हमारा आज का उपविषय अब यहीं समाप्त होता है। अगले वीडियो में हम कुछ और नया सीखेंगे। धन्यवाद।